हलो गाइस तुम्हें सोफिया परसनल जो से आपके लिए केमिस्ट्री के एक और नए वीडियो के साथ में तो यहां पर हम बढ़ रहे हैं हमारा अगला कनवर्जन जिसको हम कहा रहे हैं बैंजीन टू एनिलीन हमें बैंजीन से क्या बनाना है एनिलीन बनाना है तो बैंजीन स एनिलीन बनाने के लिए बहुत ही इजी मेथट हम यहां पर अपलाए करने वाले हैं देखिए सबसे पहले हम यहां पर बैंजीन ले रहे हैं यह हमारा बैंजीन है जिसका फार्मुला है C676 जैसे हमने बैंजीन को लिया तो हम यहां पर क्या करेंगे HNO3 और H2SO4 नाइट्र यहां पर हो जाना है नाइट्रेशन जैसे ही नाइट्रिक एसिड और सल्फिरिक एसिड के प्रिजन्स में यहां पर करवा दोगे नाइट्रेशन तो NO2 जाकर बैंजीन रिंग से जुड़ जाएगा यहां पर देख सकते हैं आप इस तरीके से पर यह तो हमारा क्या बन जाना बहुत ही आसान मैथड है कैसे हम नाइट्रो बेंजीन से अनिलीन में कन्वर्जन करवा सकते हैं चलिए देख लेते हैं तो हम यहां पर हाइड्रोजन को एड़ करवाएंगे ठीके किसकी प्रिजन्स में आड़ करवाएंगे टीन और हाइड्रो क्लोरी के असिड की प साथ में कितने हाइड्रोजन जाकर जूड जाएंगे ऑक्सीजन का रिप्लेस्मेंट करतेंगे और दो हाइड्रोजन यहां पर जाकर जूड जाएंगे ठीके और बाकी के जो बचे वे वाटर के मॉलिक्यूल रहेंगे फोर वाटर के मॉलिक्यूल तो टू एच्टो बनके remove हो जाएंगे तो यह हमारा बन जाएगा यहाँ पर simple is that aniline ठीक है तो दो step process है यह benzene का nitration करवाया HNO3 से H2SO4 की presence में हमने nitration करवाया है ठीक है तो NO2 जाके जुड़ा जिसने nitro benzene का formation किया उसके बाद SNSCL की presence में हम reduction करवा दे रहे हैं तो O2 replace हो जाएगा और H2 जाके जुड़ जाएगा तो NH2 मतब की aniline आपका यहाँ पर बन चुका है तो यहाँ पर मैंने आपको बना दिया है aniline next video में मैं आपको और कुछ method of preparation और कुछ convergence करवाने वाली हूँ तो इसी तरह से जुड़े रहे हैं मारे साथ में वीडियो को लाइक करते रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें कोई भी डाउट कोई भी क्वेरी हो तो उससे आप comment box में डाल सकते हैं और अगर आप हमसे online home traditions पढ़ना चाहते हैं तो हम आपको online home traditions की facility भी provide करा रहे हैं हमसे online home traditions पढ़ने के लिए description में जाकर सारी details ले और हमसे contact करें Thank you